Welcome back students, हम बात कर रहे थे derivative of logarithmic function के ऊपर, तो उससे रिलेटेड हम अब एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इसका जो कंसेप्ट था वो हमने काफ़ी डिटेल से समझा, ठीक है। अब आप जस्ट इसका एक क्वेश्चन इसको हम देखते हैं किस तरह से सॉल्व होगा, ठीक है। तो देखिए लॉगरिथमिक फंक्शन में हमने क्या बात पढ़ी कि अगर हमारे पास एल एन एल एन अगर हमारे पास कोई भी ए हमारे पास sorry L N A x अगर हमारे पास इसका derivative लिया जाता है, ये हमारे पास क्या है natural logarithmic function, तो इसका derivative हमारे पास आता है वन बाय एक्स, ठीक है। और अगर हमारे पास देखिए ये एल एन लिखा हुआ है, एल एन का मतलब क्या होता है मैंने बताया है पहले, दोबारा बता देता हूँ। इसका मतलब होता है हमारे पास ये लॉग लिखा हुआ है और जिसका लॉग लिया जा रहा है एज it is, और बेस हमारे पास क्या होगी उसकी ई, सही है। इसलिए वजह से ये यूलर कांस्टेंट होता है, इस वजह से हम इसको natural logarithmic function कहते हैं, ठीक है। और दूसरा हमारे पास अगर कोई जनरल की बात करूं तो हमारे पास उसकी बेस ए हो सकती है, ठीक है। तो उसका हमारे पास क्या होता है derivative, हमारे पास ए एज it is, ठीक है, टाइम्स, और हमारे पास लॉग लिया जा रहा होगा किसका, ए का, ठीक है, क्लियर है। तो ये दोनों हमने derivative समझे। अब हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन को हम देखते हैं ज़रा, ठीक है ना। तो देखिए हमारे पास क्या एफ ऑफ टी फंक्शन है। देखिए अब हमारे पास क्या है एफ ऑफ टी, यानी इज हमारे पास ये ओवरऑल किसके बराबर है, वाई के बराबर है, ठीक है। यानी ये ओवरऑल में क्या कह सकता हूँ, this whole thing is equal to y, तो ये हमारे पास किसके बराबर आ जाएगा, वाई के, ठीक है। तो अब देखिए हमारे पास जो है वो वाई किसके पास जा रहा है, टी के पास जा रहा है। अब ज़रूर नहीं है कि हमारे पास जो derivative होगा वो d by d x ही होगा, सही है, ये हमारे पास डी बाई डी टी होगा, ठीक है। अब आप कहें कि हमारे पास ऐसा क्यों हो रहा है, तो देखिए बात ये है कि अगर रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में इधर बनाता हूँ, ठीक है, लेट सपोज ये हमारे पास एक सिस्टम है, ठीक है। और अब देखिए अब हमारे पास जो है इसकी जो डोमेन है, देखिए एक्स हमारे पास क्या होती है, डोमेन होती है, यानी हमारे पास जो भी रेंज आती है हम उसको वाई लिख देते हैं, ठीक है। हमारे पास जो भी रेंज आती है उसको हम वाई लिखते हैं, ठीक है ना। और हमारे पास इधर क्या होती है, एक्स होती है। अब उसने क्या, क्या कहा है कि हमारे पास जो डोमेन है, डोमेन क्या आ रही है, टी आ रही है। तो हो सकता है जैसे फिजिक्स के अंदर हम देखेंगे derivative जहाँ यूज़ होगा तो उसकी जो हम डोमेन ले रहे हैं इस वक्त हम क्या ले रहे हैं, टी ले रहे हैं। हो सकता है वो टाइम के लिए हो या कोई भी वेरिएबल हो सकता है, ठीक है ना। तो अभी इसकी जो फिलहाल जो हमारे पास डोमेन है वो टी है, तो इसका मतलब है हमारे पास जो derivative होगा वो क्या होगा, डी बाई डी टी होगा, ठीक है, क्योंकि डोमेन किसके पास जा रही है, टी के पास जा रही है, ठीक है। अभी हमारे पास एक सिंगल फंक्शन है, यानी y, y is a function of t, अभी y जो है वो t का फंक्शन है, ठीक है। तो derivative क्या होगा, d बाई टी टी, यानी हमारे पास ये जो y रेंज है वो किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करें, विद रिस्पेक्ट टू t, ठीक है। तो अब ज़रूरी नहीं है कि x के रिस्पेक्ट में होगा, ठीक है, क्योंकि हमारे पास डोमेन देखी जाती है। देखिए इन सब के अंदर इसकी डोमेन क्या है, इसकी सारों की डोमेन क्या है, टी आ रही है, ठीक है, क्लियर है।
तो अब इसको देखिए, अब हम किस तरह से सोल्व करेंगे, हमें निकालना है डी बाई डी टी, ठीक है। तो हमारे पास हो जाएगा, हमारे पास y किसके बराबर है, तो y दिस हमारे पास बराबर है वन बाय टू टाइम्स, ये हमारे पास time tan tan square t plus L N, L N की डोमेन क्या है, देखिए ये कोई डोमेन, इधर डोमेन x लिखी हुई थी, x या जनरल फंक्शन की, ये हमारे पास natural logarithmic functions है यानी ये वाला, तो इसकी डोमेन x होती है। तो देखिए ये हमारे पास अभी ये एल एन की जो डोमेन है वो कॉस, यानी यानी जो डोमेन है उसके अंदर एक और फंक्शन आ रही है, कंपोजिट फंक्शन हमारे पास आ रहा है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा कॉस टी, और इसका होल Derivative कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू, इसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं with respect to t, clear है। अब आपको पता है इंडिविजुअल इसका जो दोनों टर्म्स है उनका Derivative लिया जाएगा, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारे पास जो है ना Derivative लिया जाएगा वन बाय टू का और टाइम्स टी एन स्क्वायर और टी, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू टी, सही है। फिर प्लस साइन एज के अब Derivative लिया जाएगा किसका, L N L N cos t with respect to d t, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस चीज़ को सोल्व करूंगा तो मेरे पास ये चीज़ क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, ये वाली हमारे पास चीज़ हो जाएगी वन बाई टू बाहर आ जाएगा कांस्टेंट हमारे पास एक फंक्शन से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। और इस चीज़ को देखिए, इस चीज़ को मैं क्या कर सकता हूँ, टेन टी है ना, तो इसको tan t by tan t भी लिख सकता हूँ। आप इसका प्रोडक्ट रूल लगा के भी इसका निकाल सकते हैं, या आप chain rule डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, जैसे आपकी मर्जी है, सही है ना। किसी क्वेश्चन को सोल्व करने का कोई एक मेथड नहीं होता, ठीक है। तो अब Derivative मुझे निकालना है किसका, इस टी का। अब देखिए मैं डायरेक्टली chain rule अप्लाई करूंगा, मैं कहूंगा कि मेरे पास टी टेन टी यानी ये एंगल है, सही है, तो ये हमारे पास बराबर है किसी यू के, तो मेरे पास क्या हो जाएगा यू और स्क्वायर, ठीक है, इसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है, फिर प्लस, फिर हमारे पास क्या हो जाएगा एल एन। अब एल एन इस चीज को देखिए, डोमेन हमारे पास क्या होती है, कोस टी है, हमारे पास जो एक सिंगल वेरिएबल होता है, इधर हमारे पास इसके अंदर एक और फंक्शन है, तो मैं कह लेता हूँ कि मेरे पास जो कोस टी है वो बराबर है वी के, तो मेरे पास एल एन क्या हो जाएगा वी, और इसको हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है। अब एक बात इधर देखिए, हमारे पास पावर रूल जो होता है वो मैंने आपको बताया था कि अगर मेरे पास डी एक्स पावर एन होता है और वो डिफ्रेंशिएट हो रहा होता है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो हमारे पास देखिए डोमेन में क्या आ रहा है, एक्स आ रहा है, और जिसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो रहा है वो भी एक्स है। तो अब हमारे पास ये पावर रूल अप्लाई एप्लीकेबल होगा, ये कह सकते हैं हम सिंपल, और एक्स के अंदर से एन माइनस वन, ठीक है। अब इस तरह भी देखिए हमारे पास इधर जो है, इधर हमारे पास क्या है, एक्स है, यानी एल एन की जो डोमेन है वो एक्स है, ठीक है, और वो डिफरेंशिएट हो रही है। अगर हम देखें, अगर हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं, इधर मेरे को, मैंने इधर ये गलती कर दी, मैंने इधर d y by d x नहीं लिखा, ठीक है ना। तो इधर हमारे पास ये जो चीज़ है डी बाई डी एक्स है, सही है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर भी अगर लिख दूँ, यहाँ पर इरेज करके आ, ये वाली चीज़ को अगर मैं यहाँ से क्लियर कर लूँ, ठीक है, तो ये हमारे पास जो है ना ये लिखा हुआ है डी Derivative लिया जा रहा है किसका, इस चीज़ का, सही है ना, और विद रिस्पेक्ट टू एक्स। अब देखिए जो डोमेन में आ रहा है एल एन की उसी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट हो रहा है, तो ये ऐसा पॉसिबल है। अब इधर हमारे पास एल एन की वी है और डिफरेंशिएट हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू टू, अब हमारे पास डिफरेंशिएशन पॉसिबल नहीं है। तो अब क्या करेंगे, सिंपल अब chain rule अप्लाई, सही है ना। ये जो मैंने वी लिखा है ये chain rule के लिए ही किया है, ठीक है ना। तो वन बाई टू हमने काफ़ी डिटेल से कंपोजिट फंक्शन के अंदर chain rule पढ़ा है, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या हो जाएगा, इसको मैं कह लूँगा कि हमारे पास जो है ना Derivative मैं किसका लूँगा, पहले मैं Derivative लूँगा u by two with respect to u, सही है ना, क्योंकि जो भी डोमेन के अंदर वेरिएबल है वो एक्स वाई जेड कुछ भी, उसी के रिस्पेक्ट में अगर उसको डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो वो जो हमारे पास जो रूल्स रूल्स होते हैं या आ, हम इसको प्रॉपर्टीज कह, कह सकते हैं वो हमारे पास एप्लीकेबल होती हैं, अदरवाइज नहीं होती, ठीक है। तो अब मैं डिफरेंशिएट करूंगा यू को विद रिस्पेक्ट टू टी, सही है। देखिए अब मेरे पास ये वाली जो चीज़ थी ये वापस हमारे पास ये कैंसिल होगी, ये कैंसिल होगी, तो मेरे पास डी डी और देखिए ये हमारे पास एग्जैक्टली ये वाली चीज़ ये हमारे पास आ जाएगी, ठीक है, क्लियर है। तो देखिए ये अगर मैंने एक स्टेप बढ़ाया तो d u d u cancel out भी हो रहा है, ठीक है ना। तो प्लस हमारे पास क्या होगा, इधर भी यही काम करूंगा तो मेरे पास हो जाएगा L N v with respect to d v, ठीक है, और मेरे पास अब हो जाएगा d v with respect to d t. अब देखिए हमारे पास L N v with respect to d t लिखा हुआ था ना, तो ये देखिए कैंसिल आउट होगा तो वापस ऊपर वाली यही वाली चीज़ आ जाएगी, ठीक है, क्लियर है। तो यही हमने बस एक chain rule लगा के इसको थोड़ा सा हमने और थोड़ा सा ये जो चीज़ थी इसको हमने एक स्टेप बढ़ा दिया, ठीक है ना, chain rule के लिए, अदरवाइज हमारा आंसर निकल नहीं निकल सकता था, ठीक है। तो मेरे पास क्या आ जाएगा वन बाय टू, ठीक है, और u की पावर क्या हो जाएगी हमारे पास टू इधर आ जाएगा, ठीक है ना, और मेरे पास u की टू माइनस वन यानी वन बचेगी पावर, ठीक है। और फिर हमारे पास क्या हो जाएगा, अब हमारे पास डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं u को, u क्या है हमारे पास, हमारे पास है tan tan t with respect to t, सही है, और फिर प्लस साइन डी वी हमारे पास क्या हो जाएगा, L N natural logarithmic function को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, डोमेन क्या है वी और विद रिस्पेक्ट टू वी, तो हमारे पास क्या आ जाएगा वन बाई वी, ठीक है, टाइम्स हमारे पास ये क्या हो जाएगा डी वी, वी किसके बराबर है, तो स्टूडेंट्स हमारे पास वी जो है v is equal to cos t, ठीक है, with respect to d t, ठीक है। तो अब इसको हम मजीद देखिए किस तरह से सोल्व करेंगे। हमारे पास ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मेरे पास इधर u जो है इस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा और u की वैल्यू क्या है मेरे पास tan t, तो मेरे पास है tan और डोमेन क्या है t है, और हमारे पास नीचे डिवाइजर में क्या आ जाएगा कुछ भी नहीं है, इधर टू कैंसिल आउट हो चुका है, ठीक है, और टाइम्स अब tan का Derivative लिया जा रहा है विद रिस्पेक्ट टू टी, तो हमारे पास tan का जो Derivative होता है वो सेक, सेक डोमेन क्या है टी है और इसका स्क्वायर, ठीक है, और फिर प्लस साइन अब हमारे पास क्या आ गया, वन बाय वी, वी किसके बराबर है, तो वी हमारे पास बराबर है कोस टी के, ठीक है, और टाइम्स हमारे पास Derivative लिया जा रहा है कोस टी का विद रिस्पेक्ट टू टी, तो हमारे पास क्या हो जाएगा माइनस माइनस साइन टी, ठीक है। ये हमारे पास आ गया आंसर। और इसको हम अगर और सिंप्लीफाई कर लें, अगर हम और सिंप्लीफाई कर लें तो इसको हम कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, देखिए हमारे पास ये आ, सेक जो बराबर होता है sec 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 theta is equal to हमारे पास बराबर होता है tan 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 theta, sorry tan theta, मैंने दो माइनस की थीटा और प्लस वन। तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, इधर मैं लिख सकता हूँ टेन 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 एंगल क्या है अभी, थीटा नहीं है टी है, सही है। और फिर हमारे पास देखिए ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसको ब्रैकेट में लिखेंगे तो हमारे भाई किसके बराबर है टेन टेन सॉरी ये किसके बराबर हो जाएगा, एंगल क्या है टी के और प्लस वन, ठीक है। और प्लस हमारे पास ये क्या हो जाएगा, देखिए ये माइनस है, इस माइनस से मल्टीप्लाई होगी, माइनस हमारे पास क्या हो जाएगा साइन साइन टी और डिवाइडेड बाय कॉस टी, ठीक है। तो ये वाली जो चीज़ है हमारे पास ये किसके बराबर होगी, साइन थीटा के, यानी साइन टी के। तो ये और ये इससे मैं मल्टीप्लाई करवा लेता हूँ, तो मेरे भाई ये इससे जब मल्टीप्लाई होगी, इससे भी एक बार मल्टीप्लाई होगी और इससे भी, तो हमारे पास क्या हो जाएगा tan tan t cube plus tan tan और टी, ठीक है। और minus sign minus sign this whole thing is equal to tan tan t, सही है ना। तो ये देखिए ये पॉजिटिव ये निगेटिव, तो ये कैंसिल, तो हमारे पास जो आंसर ये क्यूब था, सही है। तो हमारे पास आंसर क्या आया टेन टी का क्यूब, ठीक है। तो ये था इसका फाइनल आंसर जो कि हमने निकाला। तो आपको बात देखिए थोड़ी समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं इसके अगले टॉपिक्स के ऊपर।